ये सब्ज़ी एक बार बना लेंगे, फिर इसी तरीके से बार बार बनाएँगे और सबको बहुत ही पसंद आएगा। नमस्कार दोस्तों, sandhya ki rasoi हैज़ में आप लोग का स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। आज की रेसिपी में बनाएँगे हम केले की सब्जी। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे केले लिए हैं, देखिए, और इसका हम छिलका निकाल लेंगे और इसे काट लेंगे। तो मैं आप लोग को छीलकर और इसे काट कर दिखाती हूँ कि इसे किस तरीके से काटना है। वैसे शेप का तो कोई नहीं, आप जिस शेप में चाहे उस शेप में काट सकते हैं इसे, लेकिन जिस तरीके से मैं बता रही हूँ अगर इस तरीके से काटेंगे तो बहुत ही अच्छा सब्जी देखने में लगता है। तो चलिए देखिए मैं कैसे काट रही हूँ, इसी तरीके से आप भी काट लीजिएगा। बहुत ही टेस्टी बनेगा सब्जी ये और झटपट से बनकर तैयार हो जाता है। तो चलिए इसे काट लेते हैं। पहले देखिए इसके हम तीन टुकड़े करेंगे, एक केले छील लेंगे और इसके तीन टुकड़े करेंगे। ये हरा वाला पार्ट निकाल देंगे और ऐसे देखिए इस तरीके से काटेंगे। तो बहुत ही जल्दी पक पकने में तो ये जल्दी पक ही जाता है, लेकिन देखने में बहुत ही अच्छा लगता है। तो इस तरीके से आप सारे केले को काट लें। चलिए मैं भी सारे केले को काट लेती हूँ। अगर आपके पास केला छोटा हो तो आप दो ही टुकड़े करें और फिर हम फिर इसे ऐसे पीस बना लें। तो केले का साइज़ का कोई ठीक नहीं, कभी बड़ा होता है कभी छोटा भी होता है। तो इस तरीके से आप देख लें, जिस तरीके जितना बड़ा हो वैसे काट लें। और ये देखिए मैंने सारे काट लिए हैं। और अब हम इसमें डाल देंगे आधी चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच नमक, एक चम्मच छोटी चम्मच से डालेंगे नमक, हल्दी नमक डालकर और इसमें मिक्स कर लेंगे। इसे हम बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। हल्दी और नमक को केले के पूरे ऊपर कोट हो जाने चाहिए। तो इस तरीके से हम इसे मिक्स करेंगे कि केले में अच्छे से हल्दी नमक लग जाए। तो इसे हम मिक्स कर लेते हैं और उसके बाद चलिए आगे का प्रोसेस करते हैं। ये देखिए मैंने सारे मिक्स कर लिए हैं और अब हम गैस पे रखेंगे कढ़ाई और उसमें डाल देंगे तेल। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। ये देखिए मैंने कढ़ाई रखा है और तेल डाल दिया है और तेल अच्छे से गर्म हो गया है। और अब हम इसमें डालेंगे जो हमने हल्दी नमक डालकर केले रखे ना, इसे डालकर हम फ्राई कर लेंगे। आप चाहें तो एक ही बार ज़्यादा तेल डालकर एक ही बार सारा फ्राई कर लें या थोड़ा तेल डालकर दो तीन बार में करें। मैं थोड़ा डाली हूँ, ज़्यादा भी नहीं डाली हूँ, थोड़ा कम भी नहीं डाली हूँ, इतना डालकर और दो बार में फ्राई कर लूँगी। ये देखिए दो मिनट लगते हैं इसे फ्राई करने में और ये फ्राई हो जाएगा। इसे हम निकाल लेंगे और इसी तरीके से हम सारे केले को फ्राई करेंगे। देखिए तो सारे केले हम निकाल फ्राई कर लेते हैं, उसके बाद आगे करते हैं। ये देखिए निकाल कर हम इसे रख लेंगे इसी तरीके से और भी जो केले बचे हैं उसे फ्राई कर लेते हैं।
और मैंने सारे केले फ्राई कर लिए हैं और तेल ज़्यादा था तो मैंने थोड़े से तेल निकाल लिए हैं इसमें से। देखिए और इतना तेल है, अब हम इसमें डाल देंगे जीरा और जीरा को चटकने देंगे और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। इसमें हम डालेंगे तेज़पत्ता और एक सूखी लाल मिर्च भी डालेंगे। मैं डालना भूल गई थी तो मैं बाद में डाली हूँ। तो आप इसी स्टेज पे डाल दें एक सूखी लाल मिर्च और तेज़पत्ता और उसके बाद ये अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर इसे पका लें। इसे ज़्यादा नहीं पकाएँगे, बस थोड़ा सा पकाएँगे। बस अदरक लहसुन का कच्चापन ख़त्म हो जाना चाहिए, बस इतना ही पकाएँगे। तो इसे एक मिनट लग जाएँगे पकने में। एक मिनट पकने के बाद हम इसमें डाल देंगे। मैंने यहाँ पे दो प्याज पीसे थे मीडियम साइज़ का, तो इसे डाल देंगे और इसे डालकर भी पका लेंगे। प्याज को भी पकाएँगे और उसके बाद जब प्याज हमारा पक जाएगा उसके बाद हम इसमें डालेंगे टमाटर। मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर भी डाले थे। इसकी ग्रेवी से ही बहुत अच्छा टेस्ट आता है, तो ग्रेवी में सब चीज़ डालें ज़रूर से। तो टमाटर मैंने दो मीडियम साइज़ के काट लिए हैं, तो इसे भी डालेंगे और डालकर और इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच नमक। टमाटर डालकर नमक डालने से नमक टमाटर जल्दी से गल जाते हैं। तो देखिए हमने नमक डाला है और ये टमाटर हमारा गल रहा है। मसाले अब हम चलिए मसाले की तैयारी कर लेते हैं, तब तक हमारा टमाटर भी गल जाएगा। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे ये जो पीली वाली सरसों होती है ना, मैंने इसे बारीक पीस लिया है। आप चाहें तो काली वाली भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये इसे बारीक पीस लिया है और अब हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले। यहाँ पे आधी चम्मच मैं डाल दे रही हूँ लाल मिर्ची पाउडर और एक चम्मच हम इसमें डालेंगे धनिया पाउडर और उसके बाद इसमें हम डाल देंगे हल्दी पाउडर। तो हल्दी पाउडर हमने पहले भी डाला था तो बाद में भी डालेंगे। तो ये हल्दी पाउडर डालकर और इन सबको हम बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए मैंने हल्दी पाउडर डाला है और इन सबको मिक्स करेंगे। इसमें अभी और भी हम मसाले डालेंगे, लेकिन इसमें बस इतना ही डालेंगे। तो पहले इसे हम पका लेंगे, उसके बाद और जो मसाले हमें डालने हैं वो डालेंगे। तो इसमें हम थोड़ा सा पानी जो मिक्सी में हमने पीसा था तो उसे भी डाल देते हैं ताकि मसाले हमारे फूल जाएं और इसे हम रख लेते हैं। और तब तक देखिए हमारा टमाटर गला कि नहीं देख लेते हैं। ये देखिए टमाटर हमारा बिल्कुल गल चुका है और अब हम इसमें डाल देंगे मसाले जो हमने अभी घोले थे ना, उसे डालकर और पकाएंगे इसे। मसाले को पका लेंगे। दो से तीन मिनट हमें लग जाएंगे मसाले को पकाने में। तो दो से तीन मिनट मसाले को हम पका लेते हैं, उसके बाद देखते हैं। दो से तीन मिनट पकने के बाद ये देखिए मसाले हमारे बढ़िया से पक चुके हैं और अब हम इसमें डाल देंगे पानी। तो चलिए अब हम इसमें पानी डाल लेते हैं।
ग्रेवी इसकी ज़्यादा ना ही पतली रखेंगे, ना ही ज़्यादा थिक रखेंगे। ये देखिए इस तरीके से अगर आपको ज़्यादा पतली पसंद हो तो रख ले, लेकिन इसका ज़्यादा पतला ग्रेवी अच्छा नहीं लगेगा। तो थोड़ा थिक ही रखेंगे और अब हम इसमें पानी डालकर और इसमें एक चौथाई चम्मच हम डाल देंगे गरम मसाला। गरम मसाला डालकर और थोड़ा सा इसे पका लेंगे और साथ ही अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने केले फ्राई किए थे उसे भी डालकर और एक मिनट तक इसे पका लेंगे। इसे ज़्यादा नहीं पकाएँगे क्योंकि केला भी हमारा फ्राई है तो ये पक चुका है और मसाले भी हमारे पक चुके हैं। तो बस हम इसे एक मिनट तक पकाएँगे। तो एक मिनट पकाने के बाद हम गैस का फ्लेम कर देंगे बंद और ये सब्ज़ी हमारी बिल्कुल तैयार हो जाएगी। तो चलिए एक मिनट पका लेते हैं, उसके बाद देखते हैं। ये देखिए एक मिनट हो चुके हैं, अब हम गैस का फ्लेम कर देते हैं बंद और हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी धनिया की पत्ती। तो दोस्तों रेसिपी पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट और शेयर भी करिएगा। और मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, छोटी सी घंटी आएगी उसे भी प्रेस कर लीजिएगा। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।